Hello everyone, welcome back to my channel. कैसा हो जब नाश्ते में आपको चटपटा कुछ खाने को मिल जाए, साथ में हेल्दी भी हो तो मज़ा ही आ जाए। आज मैं बना रही हूँ mung चाट जो बहुत ज़्यादा हेल्दी है। यहाँ पे आपको मूंग को भिगो लेना है आठ से दस घंटे के लिए और स्प्राउट कर सकते हैं या फिर भीगे हुए मूंग को भी ले सकते हैं। स्प्राउट करने के लिए एक्चुअली आपको कपड़े में बांध के और तीन चार घंटे के लिए रखना पड़ेगा, तब जाके स्प्राउट निकलते हैं इस तरीके से। अगर नहीं भी करते हैं तो भिगोया मूंग भी चलेगा। यहाँ पे आपको कढ़ाई में एक छोटा चम्मच तेल डालना है और इसे सौटे कर लेना है। आपको इसे पकाना नहीं है, आप याद रखिए, बस इसका कच्चापन ख़त्म कर लेना है। दो तीन मिनट के लिए आपको इसे सौटे कर लेना पड़ेगा। अगर आप कच्चे खा लेते हो तो दी बेस्ट है, पर मुझे नहीं अच्छा लगता है तो इसी वजह से मैं इस तरीके से थोड़ा बहुत इसे कढ़ाई में मैं सौटे कर लेती हूँ। हल्का नमक मैंने इस पर स्प्रिंकल कर दिया है, बहुत हल्का नमक हम डालेंगे क्योंकि आगे हम और भी चीज़ें ऐड करेंगे ना तो उसमें फिर और चीज़ें हम ऐड करेंगे तो नमक उसमें भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे बस थोड़ा सा नमक मैंने स्प्रिंकल किया है और थोड़ी देर के लिए, जैसा कि मैंने बताया कि दो से तीन मिनट के लिए आपको इसे सौटे कर लेना है। ब्रेकफास्ट में बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है ये और सब खाने को तैयार हो जाते हैं क्योंकि चाट है, चाट के नाम पे तो सबके मुंह में ही पानी आ जाता है, तो सब खाने को तैयार हो जाते हैं। और इस तरीके से आप अपने परिवार को हेल्दी चीज़ें भी खिला सकते हो और चटपटी चीज़ें भी खिला सकते हो और कोई मना नहीं कर पाएगा। आप देखते जाइए आगे, कोई मना नहीं कर पाएगा, सब खाने को तैयार हो जाते हैं इस तरीके से जब कुछ चीज़ें आप बना के परिवार को पेश करते हो तो। मूंग को निकाल लिया है प्लेट में और कढ़ाई में एक चम्मच तेल ऐड कर देंगे, साथ में ऐड करेंगे ममरा, मुरमुरा या फिर पफ्ड राइस, जो भी आप कहते हो, जिस भी नाम से आप जानते हो। वीडियो में देख के आप बेहतर समझ सकते हो। इसे थोड़ी देर के लिए हमें भून लेना है ताकि ये क्रिस्पी हो जाए, क्रंची हो जाए और उसके बाद में फिर सारी चीज़ों को हम असेंबल करेंगे। यहाँ पे ममरा जो है ये थोड़ा सा मतलब आपको ब्राउन कर लेना है ताकि सौंधा सौंधा सा लगे। वैसे ये मतलब क्योंकि भुना हुआ ही रहता है, क्रिस्पी ही रहता है, लेकिन इसको भूनने से इसमें एक सौंधापन आ जाएगा, तो इसकी वजह से ही हमें इसे भूनना है। थोड़ी देर के लिए, दो तीन मिनट के लिए आपको इसको भून लेना है ताकि कलर आ जाए, बस इतना ही। मुरमुरा हमारा यहाँ पे हो चुका है। गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। प्लेट में मैंने कट करके रख लिया है टमाटर, प्याज, हरी मिर्ची, धनिया पत्ता और मूंग में हम ऐड कर देंगे मुरमुरा थोड़ा सा। सारे मुरमुरे को हम नहीं ऐड करेंगे, बस थोड़ा सा डाला है मैंने। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ कटा हुआ टमाटर, प्याज और धनिया पत्ती, हरी मिर्ची, ये सारी चीज़ें हम ऐड कर देंगे। आप चाहो तो खीरा भी ऐड कर सकते हो, कुकुम्बर भी ऐड कर सकते हो कट करके। मेरे पास इस टाइम नहीं था तो इसी वजह से मैंने नहीं ऐड किया था। वैसे चाट में अच्छा लगता है, अगर आप आपके पास हो तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। साथ में मैंने ऐड कर दिया है काला नमक एक छोटा चम्मच, क्योंकि नमक हमने ऐड किया था मूंग में भी, तो उसी हिसाब से नमक यहाँ पर हम ऐड करेंगे। तो काला नमक थोड़ा सा मैंने ऐड किया है, साथ में ऐड कर दिया है आधा लेमन का जूस। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ टमाटो केचप एक छोटा चम्मच। और उसके बाद में यहाँ पे हम ऐड करेंगे धनिया की चटनी। अगर हो तो ऐड कीजिए, नहीं हो तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं, पर मेरे पास बनी हुई थी तो इस वजह से मैंने ऐड कर दिया है।
अब यहाँ पे आप चाहो तो इसी तरीके से रहने दे सकते हो या चाहो तो फिर इसमें थोड़े बहुत मिक्स नमकीन जो आते हैं ना वो भी आप ऐड कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। चॉइस आपकी है, मर्ज़ी आपकी है। अगर आप इसमें और कुछ भी ऐड करना चाहो तो ज़रूर ऐड कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। मुरमुरे की वजह से जो क्रंच है ना वो भी आता है और चटपटा भी लगता है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये मूंग की चाट की रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पहली बार मेरे चैनल से जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बना के ज़रूर देखिएगा, आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये। चलिए मिलते हैं किसी और एक अच्छी वीडियो के साथ में। Thank you so much for watching.